नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की ये हमारी कंप्यूटर की तीसरी क्लास है। आज की क्लास में हम कंप्यूटर के घटक के अंतर्गत सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे। दोस्तों, MPPSC का नोटिफिकेशन आ गया है, अब आप लोग अपनी अपनी तैयारी में जुट जाइए। इसके अलावा हमारे वीडियो के नीचे लिंक में Telegram Channel का लिंक दिया गया है, उसको आप ज्वाइन करें। उस पर करंट अफेयर के वीडियोस वगैरह डाले जा रहे हैं जो कि आपके MPPSC के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए आज की क्लास हम शुरू करते हैं। सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स का एक समूह होता है। प्रोग्राम का एक समूह होता है जो यूज़र व कंप्यूटर के मध्य, यूज़र व कंप्यूटर के मध्य इंटरेक्ट कैसे हो उसके लिए एक प्रोग्राम तैयार किया जाता है। ये जो प्रोग्राम तैयार किए जाते हैं इनके समूह को हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। ये जो सॉफ्टवेयर होते हैं ये कंप्यूटर सिस्टम के जो कार्य हैं उनको नियंत्रित करते हैं। सॉफ्टवेयर के द्वारा हम हार्डवेयर को नियंत्रित किया जाता है। हार्डवेयर काम तभी करेगा जब हमारे पास सिस्टम में किसी हम सॉफ्टवेयर पर काम कर रहे हों या सिस्टम पे कोई सॉफ्टवेयर डला हुआ हो, तभी तो हम हार्डवेयर का यूज़ कर पाएंगे। सॉफ्टवेयर अगर हम एक जनरल भाषा में बोलें कि कंप्यूटर के जिन पार्ट्स को हम छू नहीं सकते वो सॉफ्टवेयर है। जैसे कोई प्रोग्राम है एम एस ऑफिस, जिसको अगर हम कहें तो एम एस ऑफिस को आप छू नहीं सकते हो, चलाओगे, हैंडल करोगे, नियंत्रित करोगे, उस पर अपना कार्य करोगे, डेटा बनाओगे, सब कुछ करोगे, लेकिन उसको आप छू नहीं सकते। तो जो सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर को हम तीन भागों में बांटते हैं। सबसे पहला सिस्टम सॉफ्टवेयर, उसके बाद एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उसके बाद तीसरा आता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर की। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर को लेके एक बात कही जाती है कि सिस्टम जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है इसे ही ऑपरेटिंग सिस्टम भी कहते हैं। तो ऑपरेटिंग सिस्टम को लेके एक बात कही जाती है कि operating system is a platform of computer, यानी अगर प्लेटफॉर्म नहीं होगा तो रेलगाड़ी रुकेगी कहाँ। ऐसे ही है ऑपरेटिंग सिस्टम या सिस्टम सॉफ्टवेयर। जब तक कम, जब तक कंप्यूटर में आप सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं होगा आपके कंप्यूटर में, तब तक आपका कंप्यूटर चल ही नहीं सकता। जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है ये कंप्यूटर व यूज़र के मध्य या बीच का कार्य करता है, मीडिएटर है। बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के कंप्यूटर, जैसे हमारा हमारी बॉडी है, अगर आत्मा अगर निकाल दी जाए तो हमारी बॉडी एक बेजान शरीर हो जाएगा। इसी तरह कंप्यूटर जो मशीन है, अगर उसमें अगर हमने सॉफ्टवेयर नहीं, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं डाला है, सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं डाला, तो वो भी एक बेजान मशीन हो जाएगी, वो कोई कार्य नहीं करेगी। ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे आपने नाम सुना होगा डॉस, एम एस डॉस, M S DOS, window 95, window 98, window 2000, window Vista, window 7, window 8, window 10 आ गई है मार्केट में। गूगल पे भी आप नाम सुनते हो, गूगल ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर जो फ़ोन में अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा, उसके बाद हम ना फ़ोन में सॉन्ग सुन पाएंगे, ना वीडियो देख पाएंगे, ना गेम्स खेल पाएंगे, कुछ भी नहीं कर पाएंगे। सिस्टम सॉफ्टवेयर बेसिक नीड होता है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इनको भी दो भागों में बांटा गया है। ये देखो मैंने कुछ यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम्स के नाम दिए हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। जो ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार हैं वो दो हैं। एक है ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर, यानी जिनके द्वारा सिस्टम ऑपरेट होता है। दूसरा वो है जो हमारी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है। हमारी व कंप्यूटर की लैंग्वेज अलग अलग है, हम हिंदी बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं, कंप्यूटर थोड़ा ना हिंदी बोलता है ना इंग्लिश बोलता है, वो एक ही लैंग्वेज समझता है, वो है बाइनरी। इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के रूप में बाइनरी फॉर्म में हमारा डेटा उसके पास पहुंचता है। मशीन लैंग्वेज, असेंबली लैंग्वेज, ये भी हम आगे देखते हैं। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के जो प्रकार हैं, कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम जिनके अलग अलग प्रकार हैं, जैसे जो पहला है वो है batch processing operating system. Batch नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये क्या करता है, एक ही प्रकृति के, मतलब एक ही तरीके के जितने भी कार्य हैं उन कार्य का कार्यों को क्रियान्वित करने के लिए इस तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। इसमें जब बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम पर कार्य किया जाता है तो इसमें परिणाम देने में इसके बीच काफ़ी टाइम लगता है। इस ऑपरेटिंग सिस्टम में यूज़र व जो प्रोग्राम हम चला रहे हैं या जिसको हम हैंडल कर रहे हैं, इन दोनों के मध्य कोई अंतर संबंध नहीं होता। जैसे ये जो है इनमें सांख्यिकी जो स्टैटिकल एनालिसिस होती हैं उसमें हम बैच प्रोसेसिंग सिस्टम का प्रयोग करते हैं, बिल प्रिंट करते हैं, इनमें हमारा कोई हस्तक्षेप नहीं हो सकता। ये बैच प्रोसेसिंग सिस्टम के अंतर्गत आते हैं। दूसरा है मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसे नाम आ रहा है मल्टी प्रोग्रामिंग, यानी इसमें एक साथ कई कार्यों को संपादित किया जाता है, एक साथ कई कार्यों को। एक बार MPPSC में ऐसे एक क्वेश्चन आया था कि वो कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें एक साथ कई प्रोग्राम को संपादित किया जाता है, तो मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। ये जो मल्टी प्रोग्रामिंग जो सिस्टम है, जब ये काम करता है तो इसके काम करने में, जैसे ये मेरे पास काम करने के लिए है, तो ये पहले वरीयता निर्धारित करता है कि पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, उसके हिसाब से ये कार्य करता है। इसके बाद अगला है टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसे कि नाम से, नाम में ही इसमें आ रहा है टाइम शेयरिंग, यानी ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है एक टर्मिनल होता है, इसमें सारे कंप्यूटर जुड़े होते हैं।
इसमें जितने भी उपयोगकर्ता, ये जो तीनों उपयोगकर्ता हैं, इनको जो हमारे पास कंप्यूटर नेटवर्क, ये सारी चीज़ें, इन सब का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है या जो सॉफ्टवेयर है, जितने प्रोग्राम है, उन सब का साझा उपयोग के लिए कुछ समय दिया जाता है कि आप इन चीज़ों का या इन प्रोग्राम्स का एक साथ मिलकर उपयोग करें। इसके बाद हम आते हैं रियल टाइम सिस्टम या रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, कुछ भी कह लो। ये जो रियल टाइम, जैसे इसमें देखो नाम, आप ना, मैंने कहा ना जो ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार हैं, इनमें आप नाम पर गौर देंगे आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर किस तरह का होता हो। तो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम नाम बता रहा है, यानी ये अपनी निर्धारित समय सीमा में परिणाम दे देता है, निर्धारित समय सीमा में परिणाम, परिणाम दे देता है। इसके अलावा इसमें जैसे मान लो कि दो प्रोग्राम है, पहला है ये दूसरा है, इसमें जैसे ही इस प्रोग्राम का परिणाम आया, इस परिणाम का उपयोग हम दूसरे प्रोग्राम में इनपुट भेजने के रूप में भी किया जाता है या कर सकते हैं। कई बार ये हुआ कि जो सिस्टम है, जैसे मान लो मैं कोई काम कर रहा हूँ, सपोज है रियल टाइम सिस्टम के में मैं वर्क कर रहा हूँ, मेरा एक काम, दो काम, तीन काम, मैंने इसको इनपुट भेजा, इसने विश्लेषण किया, लेकिन इसके आउटपुट होने में देरी हो गई, तो जब तक इसका आउटपुट आएगा नहीं तब तक हमारा दूसरा प्रोग्राम ऑन नहीं होगा। जैसे ही इसका रिजल्ट आया ये तुरंत प्रोग्राम शुरू। अगर इसमें दिक्कत आई तो ये इसके लिए हमें वेट करना पड़ेगा जब तक कि ये प्रोग्राम कंप्लीट ना हो जाए। ये जो इस तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम है, इनका प्रयोग हवाई जहाज़ के नियंत्रण में, परमाणु भट्टियाँ, वैज्ञानिक अनुसंधान, रक्षा क्षेत्र, चिकित्सा, रेलवे आरक्षण, इन सभी में रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। जो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण है लाइनक्स। ये देखो मैंने दिया होगा इसमें कहीं लाइनक्स, ये रहा लाइनक्स। ये जो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये एकमात्र ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो आप लोगों के लिए फ्री में उपलब्ध होता है। बाकी माइक्रोसॉफ्ट का आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करोगे तो उसके लिए आपको पे करना पड़ता है, जबकि जो लाइनक्स है, हालांकि ये कमांड बेस्ड है, ये डिफ़िकल्ट होता है हैंडल करने में, लेकिन ये फ्री ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसके बाद बात करते हैं हम सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम। ये जो सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो आजकल हम, मैंने अभी कुछ दिन पहले कंप्यूटर के प्रकार बात कर रहा था, तो जो पर्सनल कंप्यूटर मैंने बात की थी वो सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। इसका जो सबसे अच्छा उदाहरण है वो है एम एस डॉस। अगर आपने कभी इस पर कार्य किया हो तो पता चलेगा आपको, ये सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसमें एक साथ एक व्यक्ति एक ही काम कर सकता है। इसके कई जो पीसी पर्सनल कंप्यूटर जब जो शुरू में शुरू में आए थे तो उस पर सिर्फ हम M S, M S DOS ही यूज़ करते थे। उसके बाद तो फिर window 95, 98, X P, Vista, 7, 8, 10, अब तो काफ़ी सारे आ गए। ये तो जो सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम है इसके दो प्रकार।
ये जो दो प्रकार हैं वो है single user multitasking operating system. Single user, आप शब्दों पर ध्यान देना, single user multitasking operating system, यानी इस जो सिस्टम है, ये जो इसका एक प्रकार है, इसमें एक साथ कई कार्य संपादित किए जा रहे हैं। इसके अलावा इसके जो सभी कार्य हैं वो साथ साथ संपादित होते हैं। जैसे मैं सपोज करूँ विंडो एक्सपी को अगर मैं लेके बात करूँ कि मुझे कुछ कॉपी करना है तो मैंने उसको कॉपी पे लगा दिया। इसके अलावा मुझे गाने सुनने हैं तो मैंने गाने भी प्ले कर लिए। मुझे गेम खेलना है, मैं साथ में गेम भी खेल रहा हूँ, गेम भी खेल रहा हूँ, गाने भी सुन रहा हूँ और एक साथ तीनों काम संपादित हो रहे हैं। इसके बाद जो दूसरा इसका प्रकार है वो है मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम। इसमें होता क्या, देखो मल्टी प्रोसेसिंग यानी अलग-अलग प्रोसेसर्स को एक साथ जोड़कर इसका प्रयोग किया जाता है। याद करो मैंने आप लोगों को बताया था <clears throat> पैरेलल प्रोसेसिंग, जब मैं आपको सुपर कंप्यूटर पढ़ा रहा था उस टाइम पे मैंने आपको इसका जिक्र किया था कि पैरेलल प्रोसेसिंग क्या होती है और सीरियल प्रोसेसिंग क्या होती है। तो पैरेलल प्रोसेसिंग को मैंने बताया था कि जो प्रॉब्लम होती है, कोई समस्या है, कोई प्रोग्राम है, आपको कोई प्रोग्राम चलाना है तो उसको प्रोग्राम को पहले छोटे-छोटे हिस्सों में तो बांट लेता है, उसके बाद उसको प्रोसेस करता है, जिससे वो काम जल्दी हो जाता है। ये तो जो मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम है ये पैरेलल प्रोसेसिंग पर आधारित है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम। देखो शब्द मल्टी यूजर यानी इस ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग कई यूजर एक साथ कर सकते हैं, ठीक। जैसे एग्जांपल अगर मैं दूं तो यूनिक्स, लाइनक्स, ये एक टर्मिनल की तरह होता है। आप काम कर रहे हो, मैं भी उसी एक ही टर्मिनल पे काम कर रहा हूँ, आप भी काम कर रहे हो, तो एक साथ कई व्यक्ति काम कर सकते हैं। विंडोज सेवन, ये सारे मल्टी ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण हैं। इसके बाद बात करते हैं एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये जो एम्बेडेड है इसका मतलब है कि किसी कोई हमारे पास वस्तु है उसके भीतर ही प्रोसेसर का प्रयोग, यानी कोई जैसे अगर मैं बात करूं वॉशिंग मशीन, तो आपने देखा है वॉशिंग मशीन हम सिर्फ बाहर से बटन दबाए और अंदर काम चालू हुआ। तो ये जो वॉशिंग मशीन में इसके भीतर ही प्रोसेसर लगा हुआ है जो कि कार्य कर रहा है।
किसी भी वस्तु के भीतर जो प्रोसेसर है उसके प्रयोग के लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर बनाया जाता है उसको हम एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। जैसे आप माइक्रोवेव ओवन का यूज़ करते हो, घड़ी आप देखते हो, इलेक्ट्रॉनिक जो घड़ियाँ होती हैं वो कैसे, उनके अंदर प्रोसेसर लगा होता है। ये हमारे एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण हैं। अब हम बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम का अंतिम प्रकार, open and closed source operating system. देखो जैसे कि नाम से आ रहा है ओपन, यानी वह सॉफ्टवेयर या वह ऑपरेटिंग सिस्टम जो सबके लिए उपलब्ध होता है या खुला हुआ होता है, वो कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है? ओपन। जैसे लाइनक्स में भी आपको बता रहा था ये फ्री में अवेलेबल है। ये जो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है ये सभी के लिए उपलब्ध है। ये जो लाइनक्स है ये सबके लिए उपलब्ध है, इसमें कोई चाहे तो अपनी इच्छा अनुसार परिवर्तन भी कर सकता है। इसके अलावा ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इस पर किसी का कोई अधिकार नहीं है। इसके अलावा ये आप फ्री में यूज कर सकते हो। जबकि क्लोज सोर्स में अगर आप बात करोगे तो क्लोज्ड सोर्स में Microsoft 2007, window XP, M S, M S office, sorry M S office नहीं, जो विंडो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, अगर मैं इसमें एक्सपी ले लूँ या कोई भी विंडो सेवन ले लूँ, विंडो एट ले लूँ, अगर ये आपको कंप्यूटर, अब तो पायरेटेड हम लोग चला रहे होते हैं, पायरेटेड चलाते हैं तो फ्री में सौ डेढ़ सौ रुपये मिल जाते हैं, वरना अगर आप इसको ओरिजिनल लोगे तो आप सोचो छः से सात या सात से आठ हज़ार रुपये के आसपास ही हमको लाइसेंस के साथ मिलती है। तो एक ऑपरेटिंग सिस्टम इतना महंगा होता है। इनके लिए जो क्लोज सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम वो होता है जिसके लिए आप शुल्क चुकाते हो। इसके अलावा इसमें आप अपने हिसाब से कोई परिवर्तन नहीं कर सकते हो, जबकि जो ओपन होता है उसमें आप अपने हिसाब से परिवर्तन भी कर सकते हो। जैसे एक और फ़ोन को लेकर अगर मैं बात करूँ, आपने फ़ोन सुना होगा गूगल, सुना है प्ले स्टोर, एक आईफोन ले लो एप्पल का, अच्छे से सभी को पता है आईफोन पे कोई भी सॉफ्टवेयर फ्री में और आसानी से नहीं मिलता, कम ही होते हैं। गूगल प्ले स्टोर पे डालो, बहुत सारे फ्री में अवेलेबल हैं। तो गूगल का जो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है ये ओपन हो गया, जबकि एप्पल का जो आईफोन का था वो क्लोज्ड हो गया। ठीक, अब हम आगे बढ़ के देखते हैं लैंग्वेज ट्रांसलेटर। तो जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर है ये तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले असेंबलर, उसके बाद कंपाइलर, उसके बाद इंटरप्रेटर।
जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर सॉफ्टवेयर है, इनका काम होता क्या है? ये जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर सॉफ्टवेयर है, इनका काम होता ये है कि जैसे कंप्यूटर है, कंप्यूटर हमारी भाषा नहीं समझता है, वो केवल बाइनरी अंकों को समझ सकता है। जो बाइनरी अंकों को जिसमें हम बाइनरी अंक के द्वारा जो भाषा हम या जो जो भेजते हैं, इसे हम मशीन लैंग्वेज कह देते हैं। यानी कंप्यूटर मशीन लैंग्वेज समझता है। हम हिंदी इंग्लिश बोल रहे होते हैं, अगर हम इंग्लिश में बोलेंगे तो कंप्यूटर समझेगा कैसे हम क्या कहना चाह रहे हैं, और कंप्यूटर अगर मशीन भाषा में जवाब देगा तो हमारी कैसे समझ में आएगा कि आउटपुट है क्या। तो इसके लिए जो ट्रांसलेटर होते हैं इनका प्रयोग किया जाता है। ये करते क्या है, जैसे असेंबलर है, ये असेंबली लैंग्वेज को या लो लेवल जो लैंग्वेज है इसको मशीन लैंग्वेज में परिवर्तित कर देती है। मैंने कोई डेटा भेजा, असेंबलर ने उसको मशीन लैंग्वेज में परिभाषित किया और कंप्यूटर को दे दिया। कंप्यूटर ने आउटपुट दिया, इसने उसको मानवीय भाषा में परिवर्तित किया, ह्यूमन लैंग्वेज में परिवर्तित किया और हमें स्क्रीन पर, मॉनिटर पर रिजल्ट शो कर दिया। इसके बाद कंपाइलर की बात करते हैं। कंपाइलर है, कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को, high level language, high level language को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, जबकि इंटरप्रेटर भी हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में परिवर्तित करता है। अब आप कहोगे दोनों सेम ही काम कर रहे हैं, दोनों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर ये है कि जो मशीन लैंग्वेज है एक बार में पूरा का पूरा अनुवाद कर देती है। इसके बाद जैसे मान लो ये हमारा डेटा है, इसको एक ही बार में पूरा परिवर्तित कर दिया, इसके बाद इसमें जो एरर होंगे वो लाइन बाई लाइन दिखाता जाएगा। जबकि इंटरप्रेटर में क्या होता है, ये एक एक लाइन अनुवाद करती है, हर एक लाइन अनुवाद करके कंप्यूटर को भेजता जाता है, हर एक लाइन को ट्रांसलेट करके भेजता जाता है। जैसे अगर कहीं गलती हुई, मान लो मैं ये ये लाइन गई, ये लाइन गई, इस लाइन में यहाँ गलती है, अब मैं ये लाइन भेजूंगा तो ये लाइन जब तक नहीं भेजेगी जब तक कि इस एरर को आप सही नहीं कर लोगे। इसके बाद प्रोसेसिंग में कंपाइलर कम समय लगता है, इंटरप्रेटर में ज़्यादा समय लगता है। जब वो आप खुद बताओ कि अगर कंपाइलर और इंटरप्रेटर में दोनों में अगर गलतियों की बात करें तो गलतियाँ सबसे जल्दी दूर किसमें होंगी, कंपाइलर में या इंटरप्रेटर? इंटरप्रेटर में, क्योंकि लाइन बाई लाइन हो रही है, यहाँ पूरा पेज है, ये सूचित कर, पहले यहाँ थी, फिर यहाँ है, फिर यहाँ है, फिर यहाँ है, फिर, लेकिन यहाँ जैसे मैंने टाइप किया गलत हुआ, इसको मैंने इसको रन किया, ये बता दिया यह मिस्टेक है, इसको सही करने के बाद ही मैं आगे बढ़ पाऊँगा। ठीक है, अब बात करते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वह है जिसका प्रयोग मैं किसी विशेष कार्य करने के लिए अगर किसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करता हूँ तो वो एप्लीकेशन, वो सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं।
या फिर ये भी बोल सकते हैं कि जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है इसको बनाया ही किसी ज़रूरत के हिसाब से जाता है। जैसे एम एस ऑफिस की बात करें तो जो एम एस ऑफिस है ये टाइपिंग के हिसाब से बनाया गया, अकाउंटिंग के हिसाब से एम एस एक्सेल, प्रेजेंटेशन के हिसाब से माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट। तो ये सारे क्या हैं? ये सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। गेम्स की बात करें, गेम्स क्या है? ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किस लिए बनाए गए गेम्स? मनोरंजन करने के लिए। आप गेम्स खेल रहे हो, इसका स्पेशल पर्पज हुआ, क्या हुआ? एक कार है, गेम खेलना है, बना दिया सॉफ्टवेयर, आप चलाइए, यूज कीजिए। जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है इसको भी दो भागों में बांटा गया है। पहला जनरल, मतलब जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर, दूसरा स्पेशल पर्पज सॉफ्टवेयर। तो ये जो जनरल पर्पज सॉफ्टवेयर है और स्पेसिफिक है, इन दोनों में अंतर क्या होता है? जो जनरल होते हैं इनका प्रयोग नॉर्मल सामान्य जन सरल कार्य करने के लिए बनाया जाता है। जैसे इसमें हम एम एस ऑफिस बोल देंगे कि एम एस ऑफिस है वो सामान्य का उदाहरण है, गेम्स हैं वो जनरल है, कोई विशेष नहीं है। लेकिन जब आप स्पेसिफिक या स्पेसिफिक पर्पस सॉफ्टवेयर की बात कर रहे होते हो तो यहाँ पर ये सॉफ्टवेयर महंगे होते हैं, महंगे भी होते हैं तथा हर कोई यूज भी नहीं करता है। महंगे हैं और किसी स्पेशल काम के लिए, जैसे रेलवे में रिजर्वेशन के लिए मैंने बनाया है, या मान लो मैंने अपनी किसी भी चीज़, मैंने मार्केटिंग के लिए कोई एक ऐप बनाया है, तो ये सॉफ्टवेयर हर कोई नहीं चलाएगा। जो उससे जुड़े लोग होंगे या जिनको मार्केटिंग करनी होगी वही लोग यूज करेंगे। तो ये क्या हुआ, एक स्पेशल पर्पज़ के लिए बना है, स्पेसिफिक विशिष्ट उद्देश्य है इसका। ये महंगा भी होगा, ये फ्री में लोगों को अवेलेबल ना भी हो, मैं पैसे लगा दूँ तो पैसे का पैसे का बेचूँ पैसे का बेचूँगा कि नहीं इतना आपको पे करना पड़ेगा तभी आप ये सॉफ्टवेयर हमारा चला सकते हो। आप देखो गूगल प्ले स्टोर पर कई सारे ऐप्स हैं जिनके लिए आपको पहले पे करना पड़ता है। तो रिजर्वेशन सिस्टम ये विशेष उद्देश्य सॉफ्टवेयर के अंतर्गत ही आ जाता है। अकाउंटिंग का जो सॉफ्टवेयर आते हैं वो स्पेसिफिक पर्पज़ सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। होटल मैनेजमेंट सिस्टम में जो सॉफ्टवेयर यूज हो रहा होता है वो भी स्पेसिफिक या विशेष उद्देश्य सॉफ्टवेयर में आ जाते हैं। इसके बाद करते हैं जो हमारा तीसरा सॉफ्टवेयर का प्रकार था, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है इनका कार्य कुछ नहीं, ये सिस्टम में जो हमारा फालतू का स्पेस, फालतू का डेटा होता है, ये कंप्यूटर नॉर्मल बोलते हैं कंप्यूटर को रिपेयर करके उसकी कार्य क्षमता को बढ़ा देता है। जैसे अगर इसके उदाहरण की उदाहरण क्या है तो antivirus, disk cleanup, file manager, virus scanner, backup program. Antivirus क्या करता है, हमारे फ़ोन में जितने वायरस या बेकार चीज़ें होती हैं उनको सब बाहर निकाल देता है। डिस्क क्लीनअप, फ़ोन में फालतू की जितने भी फाइल्स होती हैं इसको क्लीन करता है।
फाइल मैनेजर क्या करता है, ये हमारे एक ही स्थान पर, एक स्थान पर हमारी सूचना व डेटा का संग्रह कर लेता है। इसके बाद अगर मुझे ढूंढना है तो मैंने किसी फोल्डर के अंदर अपनी कोई फ़ाइल सेव की हुई है, जाके मैं उस फाइल से ले लूँगा। इसके अलावा फाइल मैनेजर के अंदर हर किसी फाइल का नाम, प्रकार, टाइप, हर सारी चीज़ें, उसमें लोकेशन कौन से फोल्डर के अंदर मैंने सेव की है, सारी जानकारी इसमें होती है। फाइल मैनेजर में फोल्डर, फाइल मैनेजर के अंदर आपको जैसे मैंने कोई फाइल बनाई है, उस फाइल को आप कॉपी कर सकते हो, मूव कर सकते हो, रीनेम कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, कॉपी, मॉडिफाई, कुछ भी कर सकते हो। मतलब कुछ भी का मतलब है copy, paste, edit, move, delete, modify, कुछ भी, ये सारी सुविधाएँ इसमें आपको मिलती हैं। जो वायरस स्कैनर होता है, ये आपके सिस्टम के अंदर वायरस ना हो, उसको एंटी मतलब वायरस हो उसको दूर, वायरस का पता लगाता है, बताता है, फिर हम एंटीवायरस अपने सिस्टम में यूज करते हैं, वायरस को बाहर कर देते हैं। क्योंकि वायरस क्या होता है, वो लोग वायरस क्या होता है, तो वायरस वह है कोई छोटा सा जो प्रोग्राम होता है जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट करता रहता है, एंटीवायरस कहलाता है। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर वो होते हैं जो कंप्यूटर को रिपेयर करके उसकी कार्यक्षमता बढ़ाते हैं। आज की क्लास में इतना ही। Thank you for watching my video. Video अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। इसके अलावा हमारे ग्रुप, हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसकी लिंक भी लिंक दी गई है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से उस ग्रुप को ज्वाइन करें। MPPSC की नोटिफिकेशन आ गया है, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हम आपको अवेलेबल करा रहे हैं। तो थैंक यू.